दोस्तों अगर आप भी हैं IPL के बड़े फैन तो जल्दी से कर दीजे हमारी वीडियो को लाइक इसके अलावा IPL की लेटेस्ट न्यूस के साथ अप टू डेट रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन भी दबा दें दोस्तों कोल का था नाइट रड़ेस की टीम की तरफ से दिन बर में काफी सारी अपडेट्स निकल कर आ रही है और रिसेंटली दोस्तों यहाँ पर काफी अच्छे-च्छे मुकाबले अब हमें क्रिकेट में देखने को मिलने वाले हैं क्यों क्योंकि IEPL यार रिटर्न करने वाला है आप कुछ ही दिन रहे गए है वैसे तो इंजरी प्रीमियर लीग हो गया है बट इसके बावजूद भी सभी टीम में काफी एक्साइटेड है फैंस भी काफी एक्साइटेड है लेट्स होप आप बात कर लेते हैं दिन बर की टॉप अपडेट की तीम केकर की तरफ से पहली अपडेट निकल कर आ रही है कैप्टन सी को लेकर तो यहाँ पर दोस्तों श्रीय श्रीयर आएंगे या नहीं आएंगे या बाद में रिटन करेंगे ये आउट अफ दा बॉक्स क्वेस्टन है क्योंकि आप पर पहले मुकाबले में तो श्रीय श्रीयर नहीं है ना तो आप श्रीयर श्रीयर दूसरे में तीसरे में काफी सार लोग यह बोल रही है यह दूसरे तीस्रे match में उनके इसाथ report आ रही है दूस्तों जासा कुछ भी नहीं है वो return करेंगे तो last के दो-3 matchों में करेंगे बैट दोस्तों वो पिछले इंटराइस स्कॉर्ड मुकाबले में खेले ही नहीं इंजरी के चलते बट अगले इंटराइस स्कॉर्ड के अंदर वो जरूर खेलेंगे तो उसके अंदर एक बार हुए कि कप्तानी किस तरह से चल रही है coach वो देखना चाहते है announcement से पहले और एक बार वो खेल लेंगे तो announcement भी हो जाएगी वैसे निती शिराना की surety है let's hope दोस्तों निती शिराना के जो stats है वो बहुत अच्छे जाएं हाला कि शाडूल ठाकूर भी एक choice है और अगर दौनों के अंदर team KKR के head coach को doubt होता है तो फिर आन रिसल के साथ वो जाने वाले है ताकि players के अंदर यहाँ पर एक seniority बनी रहे और यहाँ पर कोई भी player किसी भी player के out respect ना करे let's hope for the best but आप comment करें अगर बता दो stand-in captain Punjab Kings के match के अंदर KKR का कौन सा होना चाहिए अगली update निकल कर आ रही है practice camp को लेकर so अभी कौन-कौन से ऐसे खिलाडी है जो अभी नहीं आए है दोस्तों असुनिल नारायन है इसके अलावा लॉकी फर्गसन है टिम साउती है और यहाँ पर रहमनुला गुर्भास है शाकीब और वो तो लेट आएंगे अभ फर्गसन की बात करें तो उनको इंजरिय तो कुछ मुकाबल के लिए भार है टिम साउती अविलेबल रहने वाले और जो भी प्लियर्स है ना यह 28 और 29 इनकी expected date है या तो 28-29 को आएंगे या फिर दोस्तों almost आच पहुँची चुक्य होंगे अब KGR पोस्ट करे या फिर ना करे तो इसी के साथ हमें दोस्तों अब एक और intra-esport मुकाबला देखने को मिलने वाला है पहले intra-esport मुकाबले में बहुत अच्छी या पर बल्लेबाजी की गई थी expensive side के दोरान वहाँ पर कुछ अच्छे बॉलिंग भी की गई थी बिट बात के तो एक major concern team KGR के लिए निकल कर आ रहा है जो कि है यहाँ पर Narayan Jagdishan अब Narayan Jagdishan जिस form के साथ यहाँ पर उनको IPL के auction में खरीदा गया था उस form को वो justify नहीं कर पा रहे है नेट्स के अंदर भी उनके जो shots है वो काफी missits जा रहे है और intra squad में भी आपने देखा होगा कि वो T20 छोड़कर ODI की तरफ जादा उनका gameplay जह रहा था let's hope कि हैर वो भी आते आते हैं यहाँ पर थोड़ा बहुत अपनी nerves हमाल ने क्यार उनके लिए भी एक बड़ा stage है hopefully उनको मौका तो नहीं मिलने वाला बट form के अंदर रहना बेहत जरूरी होने वाला है so comment कर दो team KKR का wicket keeper कौन होना चाहिए गुरबाज या फिर नरायन जगदिशन अगली update आ रही है फटा-फटी club को लेकर तो काफी सारे लोगों का ये question था कि फटा-फटी club क्या है अब ये फटा-फटी जो club है ना ये open होने वाला है opening soon ऐसा KKR ने एक post डाला था so यार यहाँ पर जो फटा-फटी club है ना वो पहले से ही opened है बट इसको थोड़ा बहुत change किया जाएगा याने आप इस club को जानते हो night club के नाम से बट अब इसका नाम फटा-फटी club रख दिया गया है वैसे तो काफी सारा engagement team के-कर चाहता है कि वो fans के साथ करें जैसे कि आप whatsapp पें से थोड़ा बहुत chat कर सकते हो जो कि सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को भी जरूर लाइक कर देना